सातियों नमस्कार स्वागत है हमारे चैनल EG Study Pharmacy में सातियों आज हम आपके बीच डिसकस करेंगे डाबर धातु पॉस्टिक चून सातियों बैदनाथ फार्मासुटकल भी कम बनाती है डाबर और डाबर फार्मासुटकल भी कम आती है साथियों डाबर धातु पॉस्टिक चूंड है कि इसके बारे में डिस्कस करेंगे सबसे पहले जाने के डिस्क्रिप्सन बेस्ट कंपोजीशन की इतना खास क्यों है यूजेस बेनिफीट की बात करेंगे डोजेस और इसका इस्तमाल कैसे करना सेफ्टी इंफार्मेशन इमार मिले हैं और किसी तरह की कलरिंग नहीं है इसके अंदर टोटली क्रूट ड्रग मिली हुई है कच्छी और सदी मिली है उससे क्या है कि बाडी पे किसी तरह का हामस नहीं है साइड फेक्ट नहीं है और यह क्या करता है ओवराल बाडी को जो है श्ट्रिंथ बल प्रदान करने काम करता है पूरुसों में इसका बहुत अच्छा इस्तमाल है इसका इस्तमाल ऐसे है कि आप जैसे कि डेली खाना खाते हैं उस तरह से आपके घर में कीचन में स्पाइसेस रहते हैं उस तरह से इसको रखना है और सुबे साम इसको जो है साधी सुधा पूरुस अगर इस्तमा विडैलिटी और बोस्ट करने का काम ये करेगी साथियों ये क्या करता है कि good increasing sperm count कहने का मतलब है पूर्षों के अंदर पूर्षात को निकालता है साथियों जिन पूर्षों के अंदर नबुल सकता कि लच्छा आने लगते हैं इस्परम काउंड कम हो जाता है तो उसको बढ़ाता है शाथिसमें एफ्रोडियसिक प्रापर्टीज है कि पार्टनर के साथ ज़्याजा दिर तक आनन्द ले सकते हैं साथियों इसकी खास बात है कि इसमें किसी तरह की हैबिट नहीं पढ़ती है किसी तरह का केमिकल नहीं है जैसे कि एलोपेटिंग मेडिसन खाते हैं तुरण तनाव तो आता है लेकिन बाद में क्या होता है कि डाउन हो जाता है धीरे धीरे उसकी हैबिट पड़ जाती है तो इसमें इस तरह का कोई वो नहीं है साथी साथी क्या करता है work on improving health and male reproductive आला कहने का मतलब है पुरुसाथ को निखालता है साथी साथ बहुत से ऐसे स्रोता है जो comment करते हैं कि हमारा private part थोड़ा छोटा है तो उसको भी बढ़ाता है ये साथी साथ ब्लड के circulation को बढ़ाता है तो इससे तनाव हो देर तक रहता है जादी देर तक आनंद ले सकते हैं और जिन पुरुसों के अंदर न पुन सकता कि लच् कहने का पदलब है पुरुस बांजपन की सिकाईत होने लगती है तो ऐसे केस में बहुत अच्छा रिस्पांस करता है साथी में डाबर धातु पौश्टिक चूण एक पाउडर फाम में हंडेट ग्राम का पाउडर है दो सब पच्पन रुपे मार पी है सभी आयरवेदिक एलोपेथिक और आनलाइन आप पर चेश कर सकते हैं डाबर धातु पौश्टिक चूण अब साथ क्यों यह इतना अच्छा क्यों है यह तो डिस्क्रिप्शन की बात होगे कंपुजीशन बताएंगे सभी इसमें इस्ट्रेक्ट आयरवेदिंग मिले हैं जैसे कि आत्म गु थकान को कम करता है और त्री वृति इसके अंदर मिला है सतावरी मिला है गोच्छुरा मिला है बाला बंद मिला है वंसा मिला है और कन कोला इसके अंदर मिला है और मधू सुनोही इसके अंदर मिल हुई है साथ यह और भी जड़ी बूटियों का इस्ट्रेक्ट इसके अंद के साथ भी ले सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा है अब साथिवों यूजिस की बात करेंगे तो डाबर धातु पॉस्टिक चून जैसा कि आपको बता है ये क्या करता है प्रिवेंट्टु प्रिमेचोर इजेकुलेशन सीगर पतन जिनके अंदर हो जाता है ये नसे धेली हो जाती है और क्या होता है कि उससे जल्दी से डिश्चार्ज हो जाते है जल्दी से खलास हो जाते है पार्टनर के साथ तो वो समस्या कभी नहीं होने देता है साथी साथ क्या करता है helps to restore vitality उर्जा भरने का काम करता है उस् भी शरीर को बहुत फाइदा पहुचाता है जैसे कि जिनके बार-बार पेट खराब हो जाता है डाजेस्टिव सिस्टम खराब होता है और उससे क्या होता है कि पेट से गैस उपर की तरह भागती है और मुँ में चाले पड़ जाते हैं अगर अलसर है तो उसके लिए बहुत अच्छा अलसर ठीक करता है साथी साथ जिनको बार-बार इसकिन की विकार हो जाता है जैसे स्कैबिज हो जाता है या इचिंग हो जाती है या पिम्पल बहुन निकलते हैं तो ये ब्लेड को भी प्योरिफाई करता है साथी साथ क्या करता है कि इस cabbage को ठीक करता है खुजली बगरा कभी नहीं होती है जिनके फोड़ा फुंसी और घाव बहुत जल्दी हो जाते है वो नहीं होता है और साथी साथ ये psychological जो है किसी तरह का इसूज है परसन के अंदर छोटी मोटी संका रहती है प्रावलम रहती है दिमागी संतुलन बनाए रखता है और इस परम के काउन को बढ़ाता है प्रीमेचोर इजेकुलेशन की समस्या को दूर करता है किसी तरह का पूरसों में सेक्सूल डिसाडर है उसमें बहुत अच्छा रिस्पांस करता है साथी साथ एरेक्टाइल डिसफंक्शन है कि नाइट फाल की जिनको समस्या ह से तुरंती निजात दिलाता है और एक चमस्या साम जो है इसको खाना है पांच मेल और यह किसी तरह का साइड इफेक्ट नहीं करता है और साथी क्या होता है कि सेफ्टी इंफार्मेशन की बात करेंगे रीड दा लेवल कियर फुली बिफूर यूजन प्रोटक्ट फ्राम स साथियों वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताएगा साथी साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें साथियों नमस्कार